हेलो बायोलॉजी यूथ, जैसा कि कल हमने tissue शुरुआत करी थी, उसमें मैंने tissue को डिवाइड किया था, दो तरीके बताए थे, tissue का way of division and tissue का way of organisation. On the basis of that we can divide the tissue in two groups. Tissue को जब हम डिवीजन की बात किए थे तब हमने परमानेंट और मेरिस्टेमेटिक tissue किया था। Tissue की जब हमने ऑर्गेनाइजेशन की बात की थी तब परमानेंट tissue को ही हमने सिंपल या कॉम्प्लेक्स tissue में बांटा था। ये परमानेंट tissue के ही पार्ट है। इसमें जब हम परमानेंट tissue में जब हम देखते हैं कि अगर कोई tissue सिंपल है तो किस बेसिस पे हमने उसे सिंपल कहा है, क्योंकि इसमें कंपोनेंट एक जैसे होंगे, वैरायटी ऑफ कंपोनेंट नहीं होंगे, मगर इसमें कंपोनेंट डिफरेंट डिफरेंट होंगे, यानी एक जैसे कंपोनेंट नहीं देखे जाएँगे। कैसे ये आज डील करते हैं, पहले आज मैं सिंपल बताऊँगी। सिंपल में क्या है, पैरेन्काइमा जो कि मैट्रिक्स का काम करती है, इसमें दो और मॉडिफिकेशन है। अगर क्लोरोफिल प्रेजेंट होगी तो लीफ के सेल्स में क्लोरेनकाइमा बोला गया है, अगर ये एक्वेटिक प्लांट है तो ये एरेनकाइमा के फॉर्म में देखा गया है। ये एक कुछ स्पेसिफिक तरीके के हैं, अपने लोकेशन के, अपने फंक्शन के अकॉर्डिंग पैरेन्काइमा ने अपना एक स्पेशल वे ऑफ डिवीजन किया है। नेक्स्ट है इसमें कॉलेनकाइमा, लास्ट स्क्लेरेनकाइमा। पहले हम कॉलन पैरेन्काइमा को लेते हैं। पैरेन्काइमा के जो लेयर है, आउटर लेयर सेलुलोज की बनी हुई होती है और मटेरियल लीविंग होता है। ये मैट्रिक्स का काम करती है। ये पैरेन्काइमा के विषय में बात है। आप एक रफ तौर पे इसको याद कर सकते हो कि how we can differentiate them. Parenchyma में इंटरसेलुलर स्पेसेस देखी जाती हैं। इसमें ज़रूरी नहीं है शेप आपकी, आपकी ओवल हो, आइसोडायमेट्रिक भी देखी गई है। अनियन में आपने इस तरीके से भी देखा है, ऐसे भी देखी जा सकती है। It's on their location, but intercellular gap होगी। अगर हम कॉलेनकाइमा की बात करें, कॉलेनकाइमा अक्सर आपने देखा होगा, अगर ये प्लांट की ब्रांच है और ये ट्विग है तो इस एरिया में हमने कॉलेनकाइमा देखा है। इसकी जो आउटर लेयर है उसमें पैक्टिन डिपोजिशन देखा गया है, ये लीविंग होती है और ये आपके प्लांट के पार्ट को मैकेनिकल स्ट्रेंथ देती है। लास्ट है, ये मैकेनिकल स्ट्रेंथ देती है। This is a function. Last point हमने फंक्शन के तौर पे। इसी तरीके से अगर आप लाइन डायग्राम बना के पढ़ेंगे तो आपको पढ़ना आसान रहेगा। इसके कॉर्नर में हमने कॉर्नर की बाउंड्री में हमने पैक्टिन की डिपोजिशन देखी है। पूरी बॉडी पे नहीं होगा, कॉर्नर में देखी है, उससे मैकेनिकल स्ट्रेंथ मिलती है। तो ये जो कॉर्नर हमेशा इसके पैक्टिन डिपोजिशन की वजह से लिटिल बिट इसके सपोर्टिव होते हैं और हार्ड होते हैं, तो ये टूटती नहीं है। इसलिए आंधी वांधी भी आने पे आपको कभी पत्ती टूटती हुई नजर नहीं आएगी, पेड़ का पेड़ पूरा भले ही गिर जाए। लास्ट स्क्लेरेन्काइमा। हम लोग अक्सर जब गुआवा खाते हैं या पियर खाते हैं, कच कच की साउंड करती है, उसमें जो टिश्यूज होते हैं उसे हम स्टोन सेल के नाम से जानते हैं। ये कई बार टर्म आपके नीट में भी पूछा गया है, इसको स्क्लेरिट्स भी कहते हैं। तो क्रंचीनेस जो आती है वो स्क्लेरेन्काइमा टिश्यू की वजह से। अगर ये फाइबर है तो ये स्क्लेरेन्काइमा के फॉर्म में हमने देखा है, जैसे कि हम हस्क ऑफ कोकोनट में देखते हैं। इसमें लिग्निफाइड टिश्यूज होते हैं, ये नॉन लिविंग है, प्लस मैकेनिकल स्ट्रेंथ तो देती ही देती है और साथ में ये एक्स्ट्रा सपोर्ट भी देती है। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए जैसे कोकोनट है, उसका हार्ड होना बाहर से, इम्प्रीवियस होना बाहर से उसे सपोर्ट देता है कि वो पानी में बह के पॉलिनेशन कर सके और अपने एक टारगेट एरिया में जा सके। अब हम बात करते हैं कॉम्प्लेक्स की। कॉम्प्लेक्स में बच्चों को हमेशा एक प्रॉब्लम ये रहती है कि हम इसका कैसे याद करें कि ये आपका इसमें डेड और लिविंग tissue कौन-कौन से हैं। इसको हम कल कंटिन्यू करेंगे, आज के लिए बस इतना ही। Thank you.